Hello my dear students, welcome back to our YouTube channel. आज के lecture में बच्चों हम Practice set 2.2 के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। प्रीवियस lecture में मैंने आप लोग को समझाया था कि करस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होते हैं, इंटीरियर एंगल्स क्या होते हैं एंड अल्टरनेट एंगल्स क्या होते हैं। अल्टरनेट एंगल में भी टू टाइप्स के एंगल होते हैं, एक होता है इंटीरियर अल्टरनेट एंगल और एक होता है एक्सटीरियर अल्टरनेट एंगल। तो ये सब कुछ आपने प्रीवियस lecture में समझ लिया था। अब आज आपको क्या करना है, सबसे पहले प्रॉपर्टीज समझना है। जितने एंगल्स आपने पढ़े थे उन सारे एंगल्स की प्रॉपर्टीज को आप समझोगे, उसके बाद आप Practice set 2.2 के क्वेश्चंस को जब सॉल्व करोगे तो वो क्वेश्चंस के Solution आपको इजीली समझ में आ जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं करस्पॉन्डिंग एंगल से। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी फिगर ड्रॉ कर दिया है। Line L is parallel to line M and line N क्या है, transversal लाइन है। नाउ करस्पॉन्डिंग एंगल्स को पहले रिकॉल करते, तो मैंने बताया था आपको करस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होते हैं, जो transversal के सेम साइड पे फॉर्म होते हैं। ये transversal है तो transversal के राइट हैंड साइड में भी करस्पॉन्डिंग एंगल होते हैं और लेफ्ट हैंड साइड में भी करस्पॉन्डिंग एंगल होते हैं। अब राइट हैंड साइड में जो सेम डायरेक्शन शो करेंगे, तो मैंने यहाँ पे देखो कलर से सेम कलर से मैंने ऑलरेडी शो करके रखा है। अगर आपको स्टिल नहीं समझ में आ रहा है तो अच्छे से समझ में आएगा। Angle A and angle E क्या है, पेयर ऑफ करस्पॉन्डिंग एंगल है, क्योंकि ये transversal के सेम साइड पे फॉर्म हो रहे हैं और सेम डायरेक्शन शो कर रहे हैं, अपवर्ड डायरेक्शन शो कर रहे हैं दोनों ही angle. Angle B and angle F भी क्या है, पेयर ऑफ करस्पॉन्डिंग एंगल है। Angle C and angle G भी क्या है, pair of corresponding angle. Angle D and angle H is also a pair of corresponding angle. अब प्रॉपर्टी क्या है, प्रॉपर्टी ऑफ करस्पॉन्डिंग एंगल क्या है, तो करस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं। कॉन्ग्रुएंट का मतलब इक्वल मेजरमेंट के होते हैं। If angle A is 80 degree, angle A का मेजरमेंट अगर 80 डिग्री होगा, so angle E is also measures 80 degree. Angle E भी क्या होगा, 80 डिग्री ही होगा according to the property of corresponding angle. तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी लिख दिया है प्रॉपर्टीज। देखो एंगल ए कॉन्ग्रुएंट, कॉन्ग्रुएंट का ये साइन है, इसको हम कॉन्ग्रुएंट का मतलब क्या होता है कि equal measure. So angle A congruent to angle E, angle B congruent to angle F, angle C congruent to angle G, angle D congruent to angle H. Now अब प्रॉपर्टी ऑफ इंटीरियर एंगल समझते हैं। नाउ इंटीरियर एंगल्स क्या होते हैं, तो पहले हम इंटीरियर एंगल्स को रिकॉल करते हैं। अगेन यहाँ पे मैंने एक ड्राइंग बना दिया है, फिगर ड्रॉ किया है। Line L parallel to line M, line N is the transversal. Now again interior angles क्या होते हैं, दो लाइन के अंदर जो एंगल्स फॉर्म होते हैं वो इंटीरियर एंगल्स होते हैं। और उसके बावजूद एक और कंडीशन है इंटीरियर एंगल्स के लिए, तो वो क्या है, इंटीरियर एंगल लाइन के अंदर फॉर्म होते हैं और transversal के सेम साइड पे फॉर्म होते हैं। तो सेम साइड पे कौन से एंगल्स है, angle B and angle E. मैंने यहाँ पे देखो पर्पल कलर से मार्क कर दिया है।
Angle B and angle E ये दोनों क्या हो गए? पेयर ऑफ इंटीरियर एंगल्स हो गए। Similarly angle C and angle H ये भी क्या हो गया? पेयर ऑफ इंटीरियर एंगल हो गए। अब प्रॉपर्टी ऑफ इंटीरियर एंगल क्या है? So interior angles are always supplementary. Supplementary मतलब sum of the angle is 180 degree. तो इसको हम कैसे लिखेंगे? Angle B plus angle E is equal to 180 degree. Similarly angle C plus, uh, plus angle H is equal to 180 degree. तो ये प्रॉपर्टी हम क्या करेंगे, यूज करेंगे इंटीरियर एंगल्स की और क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। कैसे यूज करेंगे? सपोज अगर एंगल बी 80 डिग्री गिवन होगा, एंगल ई अगर हमें फाइंड आउट करना होगा तो हम क्या करेंगे, ये दोनों एंगल्स का सम 180 डिग्री होगा, इस तरीके से लिखेंगे और एंगल ई के लिए हम क्या करेंगे, 180 डिग्री में से 80 सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमें एंगल ई मिल जाएगा। Now let's understand alternate angles. अब अल्टरनेट एंगल्स में टू टाइप के एंगल होते हैं, एक होते हैं इंटीरियर अल्टरनेट एंगल और एक होते हैं एक्सटीरियर अल्टरनेट एंगल। तो इंटीरियर अल्टरनेट एंगल्स कौन से एंगल होते हैं, जो अगेन लाइन के अंदर फॉर्म होंगे, पैरेलल लाइंस के क्या होंगे, अंदर फॉर्म होंगे, बट transversal के अपोजिट साइड पे फॉर्म होते हैं। इंटीरियर एंगल्स में मैंने बोला था transversal के सेम साइड पे। इंटीरियर अल्टरनेट में आपको क्या ध्यान रखना है कि transversal के अपोजिट साइड में होते हैं, तो अपोजिट साइड में और अपोजिट डायरेक्शन भी शो करने चाहिए। क्या करने चाहिए, अपोजिट डायरेक्शन शो करने चाहिए। तो यहाँ पे अगर आपको स्टिल याद नहीं हो रहा है तो आप क्या करोगे, इस तरीके से लाइन के जो अंदर एंगल्स फॉर्म हो रहे हैं यहाँ पे ऐसे आप क्रॉस समझोगे। एंगल बी के साथ कौन सा होगा, एंगल एच हो जाएगा interior alternate angle, angle C and angle E, ये भी क्या हो जाएगा, pair of interior alternate angle. अब प्रॉपर्टी क्या होती है इंटीरियर अल्टरनेट एंगल्स की, so interior alternate angles are always congruent. ये क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं। तो कॉन्ग्रुएंट का मतलब मैंने अभी बताया आपको, कैसे लिखेंगे हम, angle B congruent to angle H और सेकंड क्या हो जाएगा, angle C congruent to angle E. Congruent मतलब इक्वल मेजरमेंट, अगर ये 80 है तो ये भी 80 ही होगा। तो ये प्रॉपर्टीज हमें यूज करना है और यूज करके हम Practice set सॉल्व करेंगे। सिमिलरली एक्सटीरियर अल्टरनेट में क्या होगा, जो एंगल्स लाइन के आउटसाइडर में फॉर्म हुए, तो लाइन के बाहर है, ये पैरेलल लाइन एल है, एल के जो बाहर है, यहाँ पैरेलल लाइन एम है, एम के जो बाहर है, तो यहाँ पे एंगल ए डी है, एफ और जी है। तो मैंने बोला जब भी अल्टरनेट की बात आएगी तब आपको क्या करना, क्रॉस में देखना है एंगल्स को। तो एंगल ए के साथ एंगल जी क्या हो जाएगा, exterior alternate angle, angle D and angle F क्या हो जाएगा, exterior alternate angle. Same properties यहाँ पे भी रहेंगे, सेम प्रॉपर्टीज क्या होंगे यहाँ पे भी होंगे। Angle A and angle G क्या हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंट एंगल हो जाएगा। Angle D and angle F भी क्या हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंट एंगल हो जाएगा। तो होप सो, सो होपफुली बच्चों आपको समझ में आया होगा प्रॉपर्टीज क्या है सारे एंगल्स की। अब हम Practice set के क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं।
Now practice set 2.2 का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? फर्स्ट क्वेश्चन मैं आप लोग को शो करती हूँ। Now first question है यहाँ पे चूज द करेक्ट अल्टरनेटिव। इसमें सब क्वेश्चन वन है, in the adjoining figure if line M parallel to line N and line P is the transversal then find x. Line M and line L क्या एन क्या है? पैरेलल लाइन्स है। Line P is the transversal. हमें क्या फाइंड आउट करना है? मेजर ऑफ एक्स हमें फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे जो थ्री एक्स और एक्स गिवन है ये क्या फॉर्म कर रहे हैं? ये pair of interior angles form कर रहे हैं। अभी अभी हमने देखा transversal के सेम साइड पर है और दोनों लाइन के अंदर है, तो ये क्या है? पेयर ऑफ इंटीरियर एंगल्स है। प्रॉपर्टी ऑफ इंटीरियर एंगल्स हमने क्या देखा अभी कि इंटीरियर एंगल्स क्या होते हैं? सप्लीमेंट्री होते हैं। It means sum of the angle is equal to 180 degree. तो हम यहाँ Solution में कैसे लिखेंगे? Solution में सबसे पहले हम लिखेंगे line M parallel parallel to line N and line P is the transversal. Now इसके बाद 3x plus x is equal to 180 degree और प्रॉपर्टी क्या है? So property of interior angles. Now 3x plus x become 4x is equal to 180 degree. Therefore x is equal to 180 degree divided by 4. Therefore x is equal to 4 1 ज़ा 4, 4 4 ज़ा 16, 2 यहाँ पे शिफ्ट हो गया तो 20 हो गया, 4 5 ज़ा 20. So x is equal to 45 degree. So the measure of x is 45 degree. हो गया ये first question solve. Now, now second question है बच्चों, in the adjoining figure if line A parallel to line B and line L is a transversal then find x. हमें क्या करना है? Measure of x find out करना है। Line A and line B क्या है? पैरेलल है, line L is the transversal. तो हमें चेक करना है कि ये जो गिवन इन्फॉर्मेशन है फोर एक्स और ये जो एंगल है टू एक्स, क्या ये दोनों एंगल कोई भी एक पेयर ऑफ एंगल फॉर्म करते हैं जो अभी हमने पढ़े, करस्पॉन्डिंग, इंटीरियर, ऐसे कोई एंगल्स फॉर्म करते हैं? तो नहीं करते हैं। तो उन एंगल्स की प्रॉपर्टीज को यूज करने के लिए हमें क्या करना होगा? यहाँ पर कोई भी एक एंगल हमें अज्यूम करना होगा। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी ड्राइंग करके रखा है। देखो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक एंगल पी अज्यूम कर लेंगे। तो एंगल पी अज्यूम करने से क्या होगा, यहाँ पे angle P and two X, ये क्या है, दोनों वर्टिकली अपोजिट एंगल है। तो वर्टिकली अपोजिट एंगल्स भी क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं। तो एंगल पी भी क्या हो गया, टू एक्स हो गया। नाउ ये और ये एंगल पी, ये दोनों क्या फॉर्म कर रहे हैं, पेयर ऑफ इंटीरियर एंगल्स। तो उस प्रॉपर्टी को यूज करके हम क्या करेंगे, measure of x find out कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं Solution स्टार्ट कर देती हूँ। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, line A parallel to line B and line L is the transversal.
नाउ इसके बाद हम क्या करेंगे, हमने एंगल पी अज्यूम किया तो हम यहाँ लिखेंगे consider angle P as shown in the figure. Now angle P is equal to 2x. Angle P क्या हो जाएगा, 2x के इक्वल हो जाएगा और रीजन क्या हो जाएगा, vertically opposite angle. Vertically opposite angle कब फॉर्म होते हैं बच्चों, जब दो लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं तो जो अपोजिट एंगल्स फॉर्म होते हैं उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल बोलते हैं। तो यहाँ पे हमने लिख दिया angle P is equal to two x और रीजन क्या है, angle P and two x, ये क्या है, वर्टिकली अपोजिट एंगल है। यहाँ पे हम इसको 1 कंसिडर कर लेंगे। इसके बाद four x and measurement angle P, four, देखो measurement angle P plus four x is equal to one eighty degree. ये क्या हो गया, प्रॉपर्टी ऑफ इंटीरियर एंगल्स के थ्रू हमने लिख दिया, because interior angles is what, interior angle is a supplementary angles, so property of interior angles. Now उसके बाद हम क्या करेंगे, एंगल पी की वैल्यू जो है यहाँ पे हमने टू एक्स लिखा है, ये हम यहाँ पे सब्सटीट्यूट करेंगे। So angle measurement angle P हो जाएगा two x plus four x is equal to one eighty degree और यहाँ पे रीजन 1 आ जाएगा। ऐसे नहीं, हम ऐसे लिखेंगे फ्रॉम वन, वन से, मतलब ये जो स्टेटमेंट 1 हमने यहाँ पे कंसिडर किया है इसको हमने यूज करके ये वैल्यू सब्सटीट्यूट किया, इसलिए from 1, two x plus four x become six x is equal to one eighty degree, therefore x is equal to one eighty degree divide by 6, 6 1 the 6, 6 3 the 18, 0 as it is, therefore x is equal to 30 degree. ये हो गया फर्स्ट क्वेश्चन में सेकंड सब क्वेश्चन सॉल्व। अब इसके बाद सेकंड क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन मैं आपको शो करती हूँ। सेकंड क्वेश्चन है यहाँ पे, in the adjoining figure line P parallel to line Q, line T and line S are transversals. Find measure of angle X and angle Y using the measure of angles given in the figure. तो हमें क्या करना है बच्चों, यहाँ पे देखो line P and line Q क्या है, पैरेलल है, तो लाइन P पैरेलल है लाइन Q के, लाइन T एंड S क्या है, transversal है। अब इसके बाद हमें angle X and angle Y find out करना है using the measures given in the figure. तो कौन से मेजर्स गिवन है, 40 डिग्री दिया है यहाँ पे और यहाँ पे 70 डिग्री दिया है। तो स्टार्ट करते हैं Solution. तो बच्चों अब यहाँ पे measure of X and Y हमें फाइंड आउट करना है। एंगल्स कौन से गिवन है, 40 डिग्री एंड 70 डिग्री गिवन है हमारे पास। नाउ यहाँ पे P पैरेलल है Q and T and S क्या है, transversal है। अब आपको क्या करना होगा, जो गिवन एंगल्स है यानी 40 डिग्री 70 डिग्री और जो हमें फाइंड आउट करना है, इसमें आपको क्या करना होगा, रिलेशन फाइंड आउट करना होगा। जो भी अभी हमने एंगल्स स्टडी किए हैं करस्पॉन्डिंग, इंटीरियर और अल्टरनेट एंगल्स, जो भी हमने अभी सारे एंगल्स पढ़े वो सारे एंगल्स यहाँ पे आपको फाइंड आउट करने होंगे कि कहीं पर आपको किसी एंगल का पेयर मिल रहा है तो आप यहाँ पे देखोगे, अगर आप यहाँ देखोगे angle P and angle Q क्या है, पैरेलल है, और यहाँ पे जो टी है वो transversal है। थोड़े टाइम के लिए आप क्या करो, ये एस जो है transversal इसको भूल जाओ। तो यहाँ पे transversal टी आपको दिख रहा है, line P and line Q parallel दिख रहा है। अगर यहाँ पर आपको कोई और एक एंगल होता, सपोज यहाँ पर अगर आपके पास यहाँ पे एक एंगल होता एंगल ए, तो आप क्या करते, angle A and A forty degree क्या है, ये है करस्पॉन्डिंग एंगल का पेयर फॉर्म कर रहे, तो आप property of corresponding angle use करके बोल देते हैं एंगल ए क्या है, 40 डिग्री है, बट आपको तो एक्स फाइंड आउट करना है, तो हमें यहाँ पर कोई भी रिलेशन मिल नहीं रहा है, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा बच्चों, एंगल्स कंसिडर करने होंगे, एंगल्स को कंसिडर करने होंगे, फिर उनके मेजरमेंट को यूज करके एंगल एक्स और वाई हमें फाइंड आउट करना होगा। तो यहाँ मैंने एंगल ए कंसिडर कर लिया, उससे क्या होगा, angle A and 40 degree क्या है, करस्पॉन्डिंग एंगल है, तो एंगल ए भी 40 डिग्री हो गया। Then angle A and angle X ये क्या फॉर्म कर रहे हैं, लीनियर पेयर फॉर्म कर रहे हैं, तो लीनियर पेयर की प्रॉपर्टी यूज करके हम एंगल एक्स फाइंड आउट कर लेंगे। Similarly angle Y find out करने के लिए अब हम क्या करेंगे, एंगल वाई और ये जो गिवन इन्फॉर्मेशन है, यहाँ पर कहीं पर भी कोई रिलेशन फॉर्म हो रहा है, तो कहीं पर भी कोई रिलेशन यहाँ पे मिल नहीं रहा है, क्योंकि यहाँ पे अगर कोई रिलेशन नहीं मिल रहा ना, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक एंगल बी कंसिडर कर लेंगे। तो angle B and 70 degree ये क्या हो जाएगा, वर्टिकली अपोजिट एंगल होगा। Then angle B and angle Y ये क्या फॉर्म कर रहे हैं, pair of interior angles form कर रहे हैं। ठीक है, बस आपको ध्यान क्या रखना है, ये एंगल बी और वाई आप कौन से transversal पे ले रहे हो, transversal एस पे ले रहे हो, तो आपको ये ध्यान रखना है जब आप राइटिंग करोगे, Solutions लिखोगे। एंड यहाँ पर भी आपको ध्यान रखना है कि आप transversal टी लिखोगे। तो यहाँ पे Solution स्टार्ट करते हैं। सेकंड क्वेश्चन का ये Solution है। सबसे पहले हम एंगल एक्स फाइंड आउट करेंगे, तो हम लिखेंगे line P parallel line Q and line T is the transversal, ऐसे लिख देंगे बच्चों। उसके बाद क्या करेंगे, लिखेंगे consider angle A as shown in the figure. Now इसके बाद क्या होगा, angle A is equal to 40 degree, और रीजन क्या हो जाएगा, property of corresponding angle, property of corresponding angles. Now इसके बाद angle A and angle X, so measurement angle A plus measurement angle X is equal to 180 degree हम लिखेंगे। क्यों? क्योंकि ये क्या फॉर्म कर रहे हैं, angle A and angle X एक स्ट्रेट लाइन फॉर्म कर रहे हैं, तो जब भी दो एंगल एक स्ट्रेट लाइन फॉर्म करते हैं तो वह एंगल्स क्या होते हैं, लीनियर पेयर में होते हैं, तो हम लिखेंगे angles in a linear pair. तो लीनियर पेयर में जो एंगल्स होते हैं उनका मेजरमेंट क्या होता है, 180 डिग्री होता है, तो यहाँ 180 डिग्री लिख दिया मैंने। नाउ मेजरमेंट एंगल ए क्या है, 40 डिग्री है, कहाँ से लिया हमने, यहाँ से लिया है, तो इसको हम 1 मार्क कर देंगे।
plus measurement angle X is equal to 180 degree और यहाँ पे हम लिख देंगे फ्रॉम वन। नाउ इसके बाद हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। मेजरमेंट एंगल एक्स क्या होगा, 180 degree minus 40 degree, therefore measurement angle X क्या हो जाएगा, 140 डिग्री हो जाएगा। तो आ गया मेजरमेंट एंगल एक्स। अब इसके बाद हमें वाई फाइंड आउट करना है, तो वाई के लिए भी क्या हो रहा है, कोई भी रिलेशन मिल नहीं रहा है। यहाँ पे आप बोल सकते हो एंगल वाई एंड 40 डिग्री ये क्या फॉर्म कर रही है, ये इंटीरियर अल्टरनेट है। लेकिन कब होता है, जब क्वेश्चन में दिया होता कि पी transversal है, बट क्वेश्चन में पी transversal नहीं दिया है, पैरेलल दिया है, तो पी एंड क्यू पैरेलल है, टी एंड एस transversal है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तब इसके लिए क्या करेंगे हम, यहाँ पे हम लिखेंगे line P parallel to line Q and line S is the transversal. Now इसके बाद हम क्या लिखेंगे, consider angle B as shown in the figure. इसके बाद मैंने बताया आपको कि यहाँ पर ये जो एंगल बी है और 70 डिग्री, ये क्या है, वर्टिकली अपोजिट एंगल है। सो एंगल बी, यहाँ पे मैं आपको शो करती हूँ Solution. एंगल बी क्या होगा, angle B is equal to 70 degree और रीजन हम क्या लिखेंगे, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। नाउ इसके बाद मैंने आप लोगों को बोला कि वाई एंड एंगल बी ये क्या फॉर्म कर रहे हैं, इंटीरियर एंगल्स फॉर्म कर रहे हैं ना। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, लिखेंगे measurement angle Y plus measurement angle B is equal to 180 degree और रीजन क्या हो जाएगा बच्चों, property of interior angles. Now therefore अब मेजरमेंट एंगल बी क्या है, तो measurement angle Y as it is लिखेंगे। एंगल बी कितना है, 70 डिग्री है, तो इसको हम 2 अज्यूम कर लेंगे which is equal to 180 degree और यहाँ पे रीजन दे देंगे from 2। Therefore measurement angle Y is equal to क्या हो जाएगा, 180 degree minus 70 degree. Therefore measurement angle Y is equal to हो जाएगा 110 डिग्री। अब इसके बाद हम लास्ट में आंसर क्या लिखेंगे, आंसर डाल देंगे और लिखेंगे यहाँ पे measurement angle X is equal to 140 degree and measurement angle Y is equal to 110 degree. और यहाँ पे हो गया हमारा Solution फिनिश। अब इसके बाद इसके आगे के क्वेश्चंस बच्चों हम नेक्स्ट लेक्चर में सॉल्व करेंगे। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को Subscribe करिए। Thanks for watching the video.